प्रिय छात्रों नमस्कार। आइए आज हम पढ़ेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण में एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व, self induction of long solenoid. इसके लिए हम व्यंजक की स्थापना करेंगे। पिछले क्लास में हमने स्वप्रेरण के परिभाषा को बहुत ही बेसिक से पढ़े थे, उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फिजिक्स ट्वेल्थ का प्लेलिस्ट मिल जाएगा या वीडियो के अंत में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा क्योंकि उसमें आपको बहुत ही बेसिक परिभाषा मिलेगा। ठीक, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम नए वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। ठीक, चलिए देखते हैं अब हमारा टॉपिक क्या है। एक लंबी परिनालिका। ठीक, तो ध्यान दीजिए, ये हम एक लंबी परिनालिका लिए हैं। अब इसमें हम क्या करते हैं, फेरों की संख्या लेना पड़ता है हमको परिनालिका में। इसको आप इस तरह से भी बना सकते हो। ठीक, तो देखिए इसमें फेरों की संख्या, तो फेरों की संख्या हम इसमें ले लेते हैं इस तरह से। ठीक, अब ये क्या होगा, इस तरह से ऐसे आगे जाता है, इस तो ये इस तरह से ऐसे जाएगा, इसको हम छोड़ते हैं तो इसमें जाएगा ये इस तरह से, ये इसमें इस तरह से जाएगा। ठीक, ये इस तरह से, फिर इसको हम एक लाइन को छोड़ देते हैं, फिर इसमें फिर ये ऐसे जाएगा, फिर इसको छोड़ते हैं तो फिर इसमें ऐसे जाएगा ये। ठीक, फिर इसको हम छोड़ते हैं तो इसमें ऐसे जाएगा ये, और इसको हम नीचे लाते हैं, ये है तांबे की तार। ठीक, जिसे क्या किए हैं हम इसमें ऐसे लपेटे हुए हैं। अब इसमें हम धारा प्रवाहित करते हैं तो धारा आई प्रवाहित करते हैं। जब हम इस परिपथ में, इस कुंडली में धारा प्रवाहित करते हैं, अर्थात धारा के मान में परिवर्तन करते हैं, तो इस कुंडली के चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है, परिवर्तन होता है, और इस धारा के विरुद्ध विपरीत दिशा में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाता है। ठीक, इस तरह से ये कुंडली है। अब कुंडली की लंबाई ले लेते हैं हम, मतलब परिनालिका की लंबाई ले लेते हैं हम स्मॉल एन। परिनालिका की लंबाई हम स्मॉल एन ले लेते हैं। धारा इस तरह से जाए तो इसमें धारा इस तरह से अंदर जाता है, ठीक, इस तरह से अंदर जाता है, और यहाँ से क्या होता है, वो बाहर निकलता है। अब परिनालिका में जो हम फेरा लगाए हुए हैं, इस तरह से जो हम फेरा लगाए हुए हैं, उसके एक फेरे के लिए हम संख्या ले लेते हैं स्मॉल एन। क्या लेंगे, एक फेरे के लिए लेते हैं हम स्मॉल एन। इसको हम आपको व्यंजक में बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए परिनालिका के लिए स्मॉल एल लंबाई का एक परिनालिका है जिसके प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या स्मॉल एन है।
ठीक, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट मतलब हम इसको कहते हैं, ठीक, इसका क्षेत्रफल क्या लेते हैं हम, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ले लेते हैं कैपिटल ए। ठीक, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है। जब परिनालिका में धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। ठीक, इस तरह से ये हमारा चित्र है। तो चलिए सबसे पहले लिखेंगे आप इस चित्र का वर्णन, फिर इसका व्यंजक स्थापित करेंगे। बहुत अच्छा व्यंजक है, छोटा सा। यहाँ पे लिखिए आप वर्णन। चलिए वर्णन नोट करेंगे, हैं अपने कॉपी निकाल लीजिए, नोट करिए। चलिए, माना स्मॉल एल लंबाई का एक लंबी परिनालिका है जिसके प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या स्मॉल एन तथा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है। फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे, जब परिनालिका में धारा आई प्रवाहित की जाती है तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। इस तरह से हुआ इस चित्र का वर्णन। एक बार और मिला लेंगे, वैसे मैं स्क्रीन पर लिख दिया हूँ, उसे आप देख लीजिए। ठीक, फिर भी एक बार सुन लीजिए। माना स्मॉल एल लंबाई का एक लंबी परिनालिका है जिसके प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या स्मॉल एन तथा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है। फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे, जब परिनालिका में धारा आई प्रवाहित की जाती है तो उसके चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। ये हुआ इस चित्र का वर्णन। ठीक, अब निकालते हैं हम इसका व्यंजक। अब इस तरह की परिनालिका हम सेम टू सेम किसमें पढ़े हैं, गतिमान आवेश और चुंबकत्व में इस तरह से पढ़े थे हम। ठीक, इस तरह से एक आयत लेकर, ठीक, तो उसके लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या निकाले थे, बी इक्वल टू निकाले थे म्यू जीरो एन आई। क्या निकाले थे, म्यू जीरो एन आई। तो हम परिनालिका के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल चुके हैं, तो हम क्या करेंगे, इसका उपयोग करेंगे। तो इसको लिख सकते हैं हम परिनालिका के अंदर, परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र, परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, म्यू जीरो एन आई। ठीक, तो बी इक्वल टू हम निकाल चुके हैं म्यू जीरो एन आई, जहाँ पे एन को क्या कहते हैं हम, एक फेरों के लिए संख्या। ठीक, यहाँ पे बहुत सारा फेरा लगा हुआ है तो एक फेरा के लिए मानते हैं हम स्मॉल एन। ठीक, क्या मानते हैं, स्मॉल एन। अब हम लेते हैं परिनालिका के अंदर कुल फेरों की संख्या, परिनालिका परिनालिका के अंदर कुल फेरों की संख्या, परिनालिका के अंदर कुल फेरों की संख्या। ध्यान दीजिए आप, इसके एक फेरों के लिए संख्या क्या है, स्मॉल एन है। अब हम इस स्मॉल एन को एल के साथ गुणा करेंगे। क्या करेंगे, एल के साथ गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एल इसकी लंबाई है और एक फेरे के लिए स्मॉल एन है। जब हम उसको एल के साथ गुणा करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, कुल फेरों की संख्या हो जाएगा। ठीक, जैसे ही एन का एल के साथ गुणा होगा, मतलब इस परिनालिका की लंबाई के साथ, तो वो बन जाएगा कुल फेरों की संख्या। और कुल फेरों की संख्या को ले लेते हैं हम कैपिटल एन, और कैपिटल एन बराबर होगा small N into small L. ठीक, समझ आया ना आपको, सिंपल सी बात है भाई। यहाँ पे देखिए, मान लीजिए उदाहरण के लिए एक दो तीन चार पाँच और पाँच फेरे इस तरह से और गया है, तो पाँच दूनी मैं दस फेरा ले लेता हूँ। कितना फेरा ले लेता हूँ, दस फेरा। ठीक, टोटल दस फेरा है। और एक फेरा के लिए आपके मान लीजिए अंक में लेते हैं, एक फेरा लगाने में आपको दो मिनट लगता है। कितना मिनट लगता है, दो मिनट लगता है। तो आपको दस फेरे लगाने में कितना लगेगा, दस दूनी बीस, गुणा करोगे ना तो टोटल ये कितना है, बीस है, और दो क्या है, एक फेरों के लिए है, तो गुणा किए ना दो और दस को, तो वो क्या बन गया, दस दूनी बीस बन गया, मतलब आपको टोटल बीस मिनट लगेगा। उसी प्रकार एक फेरा मतलब एन और कुल लंबाई मतलब एल, जब हम इसको गुणा करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, कुल फेरों की संख्या बन जाएगा। अब स्मॉल एन का मान हमको यहाँ पे रखना है, इसलिए स्मॉल एल को हम इधर पक्षांतर करेंगे, तो ये होगा एन बटे एल और ये होगा स्मॉल एन। इसे दे देते हैं हम समीकरण एक। समीकरण एक में एन का मान रखने पर, एन का मान रखने पर, चलिए एन का मान रखिए तो बी इक्वल टू मिलेगा हमें म्यू जीरो, स्मॉल एन का मान क्या है, कैपिटल एन बटे स्मॉल एल, तो रख दीजिए कैपिटल एन बटे स्मॉल एल और ये होगा आई। ठीक, हम रख दिए मान इसको। ये तो हुआ बी का मान। अब हम क्या करते हैं, परिनालिका में जब हम धारा प्रवाहित करते हैं तो उसमें क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होता है। तो उसको लिख सकते हैं हम परिनालिका से बद्ध, परिनालिका से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, परिनालिका से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है बताइए, चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्स होता है फाई बी इक्वल टू होता है एन बी ए, यही होता है ना चुंबकीय फ्लक्स। ठीक, phi B equal to N B A. अब बी के मान को फिर हम यहाँ पे रखेंगे, तो बी के मान को जब यहाँ पे रखेंगे तो हमको मिलेगा फाई बी इक्वल टू ये एन और बी का मान क्या है देखिए, म्यू जीरो एन आई बटे एल, ये है म्यू जीरो एन आई बटे एल, और ये वाला ए है तो इसको रहने दीजिए। ठीक, ये हुआ चुंबकीय फ्लक्स का मान। अब इसको थोड़ा सा और हल करेंगे तो फाइव बी इक्वल टू मिलेगा हमें एन और एन का स्क्वायर होगा, मतलब म्यू जीरो एन का स्क्वायर आई ए बटे स्मॉल एल। ये हुआ चुंबकीय फ्लक्स का मान। हमको निकालना है स्वप्रेरकत्व, अर्थात स्वप्रेरण गुणांक की हमें गणना करनी है। तो स्वप्रेरकत्व का सूत्र क्या होता है बताओ? स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरकत्व होता है चुंबकीय फ्लक्स फाई धारा के अनुक्रमानुपाती होती है। क्या होती है? धारा के अनुक्रमानुपाती होते हैं। यहाँ पे के लगाते हैं, एल लगाते हैं, ठीक। तो ये होगा phi B equal to L I, और एल को कहते हैं हम स्वप्रेरकत्व, तो एल का मान मिलता है हमें फाई बी बटे आई। ये होता है स्वप्रेरकत्व, यह स्वप्रेरण गुणांक के लिए सूत्र। तो स्वप्रेरकत्व की परिभाषा से क्या होता है, L equal to phi B बटे I, L equal to phi B बटे आई। अब फाइव बी के मान को फिर हम ऊपर से यहाँ पे रखेंगे तो हमको एल का मान मिलेगा, फाइव बी का मान है mu zero N square I A बटे आई, ठीक, और नीचे में एल है तो ये एल, आई से आई कैंसिल होगा। तो स्वप्रेरकत्व के लिए हमें सूत्र मिलेगा L equal to mu zero N square, mu zero या म्यू नॉट कहते हैं इसको, एन स्क्वायर ए बटे होगा ये आई, और इसी सूत्र का उपयोग हम इसमें करेंगे। ठीक, यही सूत्र क्या है, लंबी परिनालिका के लिए स्व, लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का अभीष्ट व्यंजक है। ठीक, एक बार सरसरी तौर पे और देखेंगे इसको। चुंबकीय क्षेत्र निकाल चुके हैं B equal to mu zero N I. ठीक, फेरों की संख्या कुल फेरों capital N equal to N into L, यहाँ पे एन का मान निकालेंगे, एल पक्षांतर होगा, इस मान को यहाँ पे रखेंगे तो हमको ये मान प्राप्त होगा। अब चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, phi B equal to N B A होता है। ठीक, तो यहाँ पे फिर बी का मान उठा के रखेंगे हम। ठीक, तो ये मान होगा एन और एन का स्क्वायर होगा। अब हमको निकालना है स्वप्रेरकत्व, तो स्वप्रेरकत्व की परिभाषा से L equal to phi B बटे आई, फाइव बी के मान को फिर रखेंगे, आई से आई कैंसिल होगा और ये मिलेगा हमको इसका अभीष्ट व्यंजक। ठीक, तो इस तरह से हमारा ये जो टॉपिक है वो कंप्लीट होता है, ये बहुत ही आसान है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट के क्लास में देखेंगे एक वृत्ताकार कुंडली पर स्वप्रेरकत्व की गणना करेंगे। तो यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अपने फ्रेंड लोगों को शेयर भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।